प्रिय दर्शकों नमस्कार, हाजिर हूं उन लोगों के लिए एक रामबाण उपाय लेकर के जो लोग कर्जे से घिरे हुए हैं। किसी न किसी का पैसा उन्हें लौटाना है और लौटाना भी चाहते हैं, लेकिन पर्याप्त मात्रा में धन न होने के कारण वो कर्ज से मुक्त नहीं हो पा रहे हैं और परेशान हैं। तो ऐसी अवस्था में वो एक उपाय कर सकते हैं। ये उपाय जो मैं आपको बताने वाला हूं, ये उपाय यदि ऐसे लोग जो कर्जे से परेशान हैं वो करेंगे तो कोई न कोई रास्ता, कोई न कोई हल निकल के आएगा जिससे आप कर्ज से मुक्त हो पाएंगे। कर्ज उतारने के लिए धन आपको कमाना होगा, पैसे आपको कमाने होंगे, तब जाकर के आप किसी के पैसे लौटा सकते हैं और तब जाकर के कर्ज से मुक्त हो सकते हैं। तो ये उपाय जो मैं आपको बताने वाला हूं, ये उपाय कुछ ऐसा ही चमत्कार करेगा कि किसी चीज के लिए आप प्रयास कर रहे हैं, व्यवसाय आप करना चाहते हैं, नौकरी आप पाना चाहते हैं, पैसा आप कमाना चाहते हैं, लेकिन बात नहीं बन रही है, तो ये उपाय करने से वो बात बनेगी, आपका व्यवसाय चलेगा, आपकी नौकरी लग जाएगी और किसी न किसी जरिए से पैसा आपके पास आएगा और आप कर्ज से मुक्त हो जाओगे। तो प्रिय दर्शकों, उपाय बताऊं इससे पहले आपसे निवेदन करना चाहूंगा, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि हमारी आने वाली जो नई वीडियो है उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वो वीडियो आप आसानी से देख पाएं। तो प्रिय दर्शकों, अब आप उपाय सुन लीजिए। सुबह आपने जल्दी उठना है, स्नान आदि से निवृत्त होकर के साफ सुथरे कपड़े आपने पहन लेने हैं, एक तांबे का कलश लेना है, उसमें शुद्ध जल भर लेना है और उस जल में एक चुटकी आपने सौंफ की डालनी है। किस चीज की? सौंफ की। और साथ में एक छोटा सा टुकड़ा गुड़ का डालना है। ये डाल करके ये जो जल है ये उगते हुए सूर्य भगवान को आप दे दीजिए। यदि उगते हुए को आप ना दे पाएं तो कम से कम आठ बजे तक ये जल आप सूर्य भगवान को दे दीजिए। और जब आप सूर्य को जल दे रहे हैं तो ये जो लोटा है, ये कलश है, ये आपके सिर से कम से कम आठ इंच की ऊंचाई पर आपने रखना है और धार लगानी है। और जो धार आ रही है उस धार के अंदर से आपने सूर्य भगवान के दर्शन करने हैं। और ये उपाय आपने लगातार इकतालीस दिन करना है। और जब सूर्य को आप जल दे रहे हैं तो आपने बोलना है ओम श्री सूर्याय नमः, ओम श्री सूर्याय नमः।
अर्घम समर्पयामि, इस प्रकार आप बोल दीजिए और सूर्य अर्घ देने के बाद वहीं पर हाथ जोड़कर खड़े हो जाइए और सूर्य भगवान से विनती कीजिए कि हे सूर्य नारायण भगवान, कोई न कोई ऐसा जरिया हमें दीजिए कि जिससे हम धन कमा सकें और हमारे सिर पर जो कर्जा बना है उसको हम उतार सकें। बड़ा ही आसान उपाय, कहीं बाहर नहीं जाना, लेकिन बड़ा ही सटीक एवं चमत्कारी उपाय है। आप इसको अपने जीवन में जरूर करके देखना यदि कर्जे से आप परेशान हैं तो। तो फिर दर्शकों, बड़े ही आसान तरीके से मैंने आपको बताने की, समझाने की कोशिश की है। आशा भी करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। यदि फिर भी कोई चीज़, कोई बात समझ में ना आए तो आप कमेंट बॉक्स के सहारे मुझसे पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। यदि आप अपनी एवं अपने बच्चों की जन्म कुंडली का विश्लेषण मुझसे करवाना चाहते हैं तो फिर स्क्रीन पर दिए गए नंबरों से आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की समस्या आपके जीवन में चल रही है, उससे यदि आप छुटकारा पाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप अपनी date of birth, birth time, birth place, ये तीनों चीज़ें भेज सकते हैं और अपनी जन्म कुंडली का सटीक विश्लेषण मुझसे करवा करके जीवन में चल रही समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, यदि कार्यक्रम अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।